Assalamulikum Friends, कैसे हैं आप सभी। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपका अपना YouTube channel easy kitchen recipe में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी मछली की रेसिपी। ये 10 से 12 मिनट में बनने वाली रेसिपी, आप इसे फटाफट बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe करें और वीडियो को लाइक शेयर करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आप तक मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंच सके। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम अपनी रेसिपी को बनाने के लिए हम यहाँ पर 1 किलो मछली ले लेंगे और मछलियों को हम अच्छे से धोकर और साफ़ कर कर रख लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने अपनी मछलियों को अच्छे से धो लिया और साफ़ भी कर लिया है और इनमें से हमने पानी को भी निकाल दिया है। तो इसके बाद हम अपनी मछलियों को कट करेंगे और हम यहाँ पर अपनी मछलियों को ज़्यादा छोटे साइज़ में कट नहीं किया करेंगे, हम इसमें से 3 पीस करेंगे। फ्रेंड्स, अब यहाँ पर हमने अपनी मछलियों को मीडियम साइज़ में कट कर कर रख लिया है, हमने ज़्यादा बड़े पीस नहीं किए हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे हमने मछलियों को कट कर कर रख लिया। अब यहाँ पर हम पानी डालेंगे। तो यहाँ पर हम इतना पानी डालेंगे जितना पानी में हमारी मछली अच्छे से डिप हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने पानी डाल दिया। इसके बाद हम यहाँ पर एक नींबू निचोड़ देंगे ताकि हमारी मछलियों की जो स्मेल वगैरह और अच्छे से निकल जाए। और इनको हम नींबू लगाकर आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने नींबू को अच्छे से मिक्स कर दिया और अब हम यहाँ पर आधे घंटे के लिए उन मछलियों को छोड़ देंगे। और इसके बाद हम यहाँ पर कट करेंगे प्याज। हमने 3 से 4 प्याज़ों को लंबी लंबी स्लाइस में कट कर कर रख लिया और हमने अपने Oil को पहले ही पकने के लिए छोड़ दिया था। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा Oil अच्छे से पक गया है। हमने यहाँ पर गैस का फ्लेम को मीडियम कर दिया है और मीडियम फ्लेम पर अब हम अपने प्याज़ों को डाल देंगे और प्याज़ों को हम यहाँ पर गोल्डन करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने Oil में प्याज़ों को डाल दिया और अब इन्हें हम बीच बीच में चलाते रहेंगे ताकि हमारे प्याज अच्छे से गोल्डन हो जाएं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप 2 मिनट बाद देखेंगे हमारे प्याज हल्की सी सॉफ्ट होनी शुरू हो गई हैं। और हम फ्रेंड्स, अब यहाँ पर हमारे प्याज़ों को फ्राई होते हुए 4 से 5 मिनट हो गए हैं और हमारे प्याज अच्छे से गोल्डन हो गई हैं। अब यहाँ पर हम गैस का फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम करने के बाद हम प्याज़ों को निकाल लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने अपने प्याज़ों को अच्छे से गोल्डन कर लिया और इसको हम निकाल कर एक अलग प्लेट में रख लेंगे और हमारे प्याज़ों का बहुत ही अच्छा कलर आया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने अपने प्याज़ों को निकाल कर अलग रख दिया है। अब इसके बाद हम यहाँ पर ग्रेवी बनाने के लिए 2 प्याज लेंगे और 2 प्याज़ों को हम ग्राइंड कर लेंगे। इन्हें हम दरदरा सा ही ग्राइंड करेंगे, ज़्यादा बारीक ग्राइंड नहीं करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे प्याज अच्छे से ग्राइंड हो गए हैं। इसके बाद फिर से हम Oil के साइड प्याज फ्राई होने के बाद जो Oil हमारा बचा था उसमें हम अपनी सब्ज़ी को बनाकर तैयार करेंगे। अब यहाँ पर हम सबसे पहले डालेंगे तेज़पात पत्ता और इसके बाद हमने डाल दिया दालचीनी स्टिक और यहाँ पर 2 बड़े इलायची डालेंगे, 5 से 7 लौंग डाल देंगे। और इसके बाद अब यहाँ पर हम डालेंगे थोड़ी सी Kasori methi। इन सभी को फ्रेंड्स, हम Shabut khada masala को 20 से 30 सेकंड पका लेंगे और पकाने के बाद हम यहाँ पर सबसे पहले डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। यहाँ पर हमने एक चम्मच भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। इसको हम कुछ देर पका लेंगे और पकाने के बाद हम यहाँ पर डालेंगे प्याज वाला पेस्ट। ये हमने प्याज का पेस्ट डाल दिया। इसे भी हम एक से दो मिनट के करीब पकाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे प्याज भी अच्छे से पक गई है। और इसके बाद हम डालेंगे टमाटर की प्यूरी। हमने तीन टमाटर को पहले ही ग्राइंड कर कर रख लिया है, वो हमने डाल दिया। इसे भी यहाँ पर अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे भी पका लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारे मसाले पक गए हैं। मसालों ने Oil भी छोड़ना शुरू कर दिया है। यहाँ पर मसालों को पकते हुए दो से तीन मिनट हो गई हैं। अब इसके बाद हम यहाँ पर डालेंगे सूखे मसाले। सबसे पहले हम डालेंगे यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर। हमने यहाँ पर दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दी है। अब यहाँ पर डालेंगे धनिया पाउडर। हम यहाँ पर डेढ़ चम्मच के करीब धनिया पाउडर डाल देंगे और इसके बाद डालेंगे हम हल्दी पाउडर। आधी चम्मच हमने हल्दी पाउडर डाल दी और इसके बाद डालेंगे यहाँ पर नमक। नमक हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे। और यहाँ पर ही हमने Garam Masala डाल दिया है। इन सभी मसालों को हम यहाँ पर चला देंगे, इन्हें अच्छे से पकाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने मसालों को डाल दिया और यहाँ पर हल्का सा पानी डाल दिया ताकि हमारे मसाले अच्छे से पक जाएं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर तीन मिनट बाद हमारे मसाले अच्छे से पक गए हैं। मसा-, मसालों ने Oil छोड़ दिया है, Oil सरफेस पर आ गया है। इसके बाद हम डालेंगे जो हमने प्याज गोल्डन की थी उनका हमने दही के साथ पेस्ट बना लिया था। अब हम पेस्ट डाल देंगे। इस पेस्ट को भी यहाँ पर हम मसालों के साथ अच्छे से चला देंगे, इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने प्याज वाले पेस्ट को भी डाल दिया है। फ्रेंड्स, अब यहाँ पर हम अपनी ग्रेवी को दो से तीन मिनट के करीब मीडियम फ्लेम पर और पका लेंगे ताकि हमारी ग्रेवी का टेस्ट और ज़बरदस्त हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी ग्रेवी का कलर बहुत ही अच्छा आया है और यहाँ पर हमारी ग्रेवी अब पक गई है, इसने Oil छोड़ दिया है। तो फ्रेंड्स, आप को कम मसाले वाली मछली पसंद है तो आप मसालों को कम कर सकते हैं। हम अपनी मछलियों को मसालेदार बनाकर तैयार करेंगे, इसलिए हमने यहाँ पर ज़्यादा मसालों का यूज़ किया है। तो यहाँ पर हमारी ग्रेवी बनकर तैयार है। इसके बाद अब यहाँ पर हम डालेंगे अपनी मछलियों को। हमने मछलियों में नींबू लगा कर रखा था, हमने मछलियों को नींबू के पानी से निकाल कर पहले ही रख लिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने मछलियों को डाल दिया और यहाँ पर मछलियों को हम ग्रेवी के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे और गैस का फ्लेम को हम मीडियम ही रहने देंगे। मीडियम फ्लेम पर हम अपनी मछलियों को पाँच से सात मिनट पका लेंगे और यहाँ पर हम पानी नहीं डालेंगे क्योंकि हमारी मछलियाँ ही पानी छोड़ देंगे और हमें अपनी मछलियों को ग्रेवी ही वाली तैयार करनी है, इसलिए हमें पानी का यूज़ नहीं करेंगे। अब यहाँ पर हमारी मछली अच्छे से मसाले में मिक्स हो गई हैं, इन्हें हम पकने के लिए छोड़ देंगे। और अब यहाँ पर हम दो मिनट बाद फिर से अपनी मछलियों को एक बार चला देंगे। तो यहाँ पर हमने अपनी मछलियों को चला दिया और हमारी मछलियों में बहुत ही अच्छा कलर आया है। फिर यहाँ पर हम पकने के लिए छोड़ेंगे और यहाँ पर हम फिर से दो मिनट बाद अपनी मछलियों को चलाएंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देखेंगे हमारी मछलियाँ लगभग बन ही गई हैं। और यहाँ पर हम गैस का फ्लेम को लो कर देंगे। लो फ्लेम पर हम फिर से दो से तीन मिनट पकने के लिए छोड़ देंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी मछली अब यहाँ पर पक गई हैं और एक बार इन्हें चेक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी मछली अच्छे से गल गई हैं। अब यहाँ पर हम ज़्यादा नहीं पकाएंगे। अब यहाँ पर हम गैस का फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और हम अपनी मछलियों को हरा धनिया से गार्निश कर देंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी मज़ेदार सी मछली बनकर तैयार हो गई हैं। अब यहाँ पर हम सर्व करेंगे। सर्व करने के लिए हम यहाँ पर प्लेट ले लिए है। प्लेट में हम गर्मा गर्म सर्व कर कर रख लेंगे। फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो आप मेरी वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और कमेंट करना ना भूलें। और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe करें और मेरी वीडियो को अपने फ्रेंड्स सर्कल में ज़रूर शेयर करें। फ्रेंड्स, आप इन्हें एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही मज़ेदार सी बनकर तैयार होती है और इन्हें हम 10 से 15 मिनट में बनाकर तैयार कर लेंगे। तो अब यहाँ पर हमने अपनी सब्ज़ी को सर्व कर कर रख लिया और अब यहाँ पर हम ऊपर से हरा धनिया से इसे गार्निश कर देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने अपनी सब्ज़ी को ऊपर से हरा धनिया से अच्छे से गार्निश कर दिया है। तो फ्रेंड्स, आप एक बार इस तरीके से मछली ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही मज़े की बनेगी और सभी को बहुत ही पसंद आने वाली है और आप इन्हें बहुत ही कम समय में बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी में बस इतना ही। मिलती हूँ मैं आपसे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ और आप अपना ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा।